Hello guys, good morning to all of you. Welcome to Learn with Laxmi Sharma. आज है 30 April 2022 और आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और इन सारे क्वेश्चंस का मैं फैक्ट्स के साथ एक्सप्लेन करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, Who has been appointed as the chairperson of the National Commission for Scheduled Caste? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं सी एस राजन, विजय सांपला, देवाशीष पांडा या गौरव नेगी। इसका आंसर है ऑप्शन बी विजय सांपला। ये है विजय सांपला और इन्हें एन सी एस सी का चेयरमैन बनाया गया है। ये फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर है और इनका ये सेकंड टर्म होगा। इससे पहले जब पंजाब में इलेक्शंस हो रहे थे तो उस टाइम इन्होंने चेयरमैन से रेजिग्नेशन दे दिया था और इस बार इन्हें फिर से अपॉइंट किया गया है, सो इनका सेकंड टर्म ये होगा। और इनके अपॉइंटमेंट के अनाउंसमेंट प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने की है। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which city became the first city in the country to have vacuum based sewer system? कौन सा शहर वैक्यूम आधारित सीवर प्रणाली वाला देश का पहला शहर बन गया है? आपके ऑप्शंस हैं मुंबई, दिल्ली, ऋषिकेश या Agra. The correct answer is option D Agra. Agra India की पहली सिटी बन गई है जहां वैक्यूम बेस्ड सीवर सिस्टम लगाए जाएंगे। इन वैक्यूम बेस्ड सीवर सिस्टम को पब्लिक प्लेसेस में लगाया जाएगा और फ्रेंड्स जैसे वैक्यूम क्लीनर काम करती है उसी तरह वैक्यूम बेस्ड सीवर सिस्टम भी काम करती है। इसे वैसे एरियाज में लगाया जाता है जहां इजीली सीवेज को साफ नहीं किया जा सकता है और इसे एयर प्रेशर के थ्रू एक जगह कलेक्ट कर लिया जाएगा और फिर इसे डंप कर दिया जाएगा। और इस प्रोजेक्ट के लिए आगरा के 240 घरों को चुना गया है जो ताजमहल के आसपास के इलाके हैं। और इस सीवर की कॉस्ट है 5 करोड़ और इस पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट है 100 करोड़। इसे उत्तर प्रदेश के आगरा में इंस्टॉल किया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, इसके सीएम है योगी आदित्यनाथ और इसके गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। आगे बढ़ते हैं guys. Our next question is, recently who has been appointed as MD and CEO of Future Generali India Life Insurance? Your options are Gilbert Houngbo, Harish Chandra Mishra, Bruce D Bruce या हिसाशी ताकेउची। इसका आंसर है option C Bruce D Bruce. ये है ब्रूस डी ब्रॉयस और इन्हें फ्यूचर जनरली लाइफ इंश्योरेंस का एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। ये मिरंजित मुखर्जी को रिप्लेस करेंगे जो इस इंश्योरेंस कंपनी के इंटरिम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे। Future Generali India Life Insurance Company इसे 2000 में फाउंड किया गया था और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently Larsen and Toubro signed an agreement with which Indian Institute of Technology to develop green hydrogen technology? आपके ऑप्शंस है आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी कानपुर, आईआईटी रुड़की या आईआईटी दिल्ली। इसका आंसर है ऑप्शन ए आईआईटी बॉम्बे।
इस अग्रीमेंट के तहत दोनों इंस्टीट्यूट ग्रीन हाइड्रोजन इंडस्ट्री के लिए काम करेंगे और ये अग्रीमेंट इंडिया के एम्बिशन को पूरा करने में हेल्प करेगा। इंडिया जिसने 2070 तक नेट जीरो कार्बन इंडिया के लिए टारगेट रखा है। लार्सन एंड टुब्रो ये एक इंडियन मल्टीनेशनल कंपनी है जिसमें इंजीनियरिंग, कंस्ट्रक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, टेक्नोलॉजी और फाइनेंशियल सर्विसेज से रिलेटेड बिजनेस किए जाते हैं। इसे 7 फरवरी 1938 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एमडी एंड सीईओ हैं S N Subramanian. IIT Bombay इसे 1958 में फाउंड किया गया था और ये मुंबई के पोवई में सिचुएटेड है। इसके चेयरमैन है doctor Pawan Goenka. Next question is, who among the following actress has been named as a member of jury at the Cannes Film Festival this year? निम्नलिखित में से किस अभिनेत्री को इस वर्ष कान फिल्म समारोह में जूरी के सदस्य के रूप में नामित किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं आलिया भट्ट, कृति सेनन, दीपिका पादुकोण या प्रियंका चोपड़ा। इसका आंसर है ऑप्शन सी दीपिका पादुकोण। दीपिका पादुकोण को इस साल के कांस फिल्म फेस्टिवल के लिए एज अ जूरी मेंबर चुना गया है और ये इस बार कांस फिल्म फेस्टिवल की सेवेंटी फिफ्थ एडिशन होगी, जिसे French actor Vincent Lindon head करेंगे। विंसेंट लिंडन जिन्हें 2015 में कांस फिल्म फेस्टिवल के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया था। दीपिका पादुकोण से पहले कुछ और actress as a jury member चुनी जा चुकी हैं। ये हैं शर्मिला टैगोर, नंदिता दास, ऐश्वर्या राय बच्चन और विद्या बालन। और सबसे पहले इस कांस फिल्म फेस्टिवल में लेट फिल्म मेकर मृणाल सेन को एज अ जूरी मेंबर चुना गया था। इन्हें 1982 में जूरी मेंबर चुना गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, which among the following has received the Indian Building Congress best infrastructure project award for 2021? आपके ऑप्शंस हैं Narmada valley development project, Chenab river railway bridge, Bharat Mala project या अटल टनल प्रोजेक्ट। इसका आंसर है option D Atal tunnel project. इसे हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में बनाया गया है और इसे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने बिल्ड किया है। ये अटल टनल मनाली से लाहौल स्पीति वैली को कनेक्ट करती है और इस टनल में new Austrian tunnelling method use किया गया है और इसे 3 अक्टूबर 2020 को लॉन्च किया गया था। इस अवार्ड को बीआरओ के director general lieutenant general Rajiv Chaudhary ने रिसीव किया है और ये आईबीसी की ट्वेंटी फिफ्थ एनुअल कन्वेंशन थी। हमारा अगला क्वेश्चन है, which union minister has launched a 90 day campaign named आज़ादी से अंत्योदय तक? किस केंद्रीय मंत्री ने आज़ादी से अंत्योदय तक नाम से 90 दिवसीय अभियान शुरू किया है? आपके ऑप्शंस हैं पशुपति कुमार पारस, नरेंद्र सिंह तोमर, गिरिराज सिंह या अर्जुन मुंडा। इसका आंसर है option C Giriraj Singh. Giriraj Singh rural development and Panchayati Raj के यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने इस कैंपेन को लॉन्च किया है। ये एक 90 दिन का कैंपेन है जिसमें 75 डिस्ट्रिक्ट में 9 सेंट्रल मिनिस्टर्स के स्कीम्स को सप्लाई किया जाएगा, उसे फुलफिल किया जाएगा। और इस कैंपेन का गोल है 17 स्कीम्स को सेलेक्ट करना और इन स्कीम्स के अंडर जो भी फाइनेंशियल एड आती है उसे प्रोवाइड करना। और इस कैंपेन के लिए वैसे जिलों को चुना गया है जिसमें लगभग 99 फ्रीडम फाइटर्स जिनका जन्म हुआ था, जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए अपनी जान की कुर्बानी दे दी।
हमारा अगला क्वेश्चन है, World Bank has approved dash million for India's mission Karmayogi. विश्व बैंक ने भारत के मिशन कर्मयोगी के लिए कितने मिलियन की मंजूरी दी है? आपके ऑप्शंस हैं 45 million dollar, 50 million dollar, 35 million dollar या 47 मिलियन डॉलर। इसका आंसर है option D 47 million dollar. Mission Karmayogi एक नेशनल प्रोग्राम है जो सिविल सर्विस की कैपेसिटी को बढ़ाती है और बेटर फ्यूचर के लिए सिविल सर्वेंट्स को तैयार करती है। और इस मिशन के लिए वर्ल्ड बैंक ने जो एड प्रोवाइड की है वो तीन कंपोनेंट पे बेस्ड है। ये तीन कंपोनेंट्स ये रहे, आप इसे नोट कर लीजिएगा। मिशन कर्मयोगी इसे 20 सितंबर 2022 में लॉन्च किया गया था और इसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया था। और वर्ल्ड बैंक इसे जुलाई 1944 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी है और इसके प्रेसिडेंट है डेविड मालपास। हमारा अगला क्वेश्चन है, which bank has launched a digital ecosystem Insta OD plus for MSMEs? किस बैंक ने एमएसएमई के लिए एक digital ecosystem Insta OD plus launch किया है? Your options are Axis Bank, ICICI Bank, HDFC Bank या Bank of Baroda. The correct answer is option B ICICI Bank. ये डिजिटल इकोसिस्टम एमएसएमईज के लिए लॉन्च किया गया है और इसके अलावा दूसरे बैंक के कस्टमर्स भी इस फैसिलिटी का फायदा ले सकते हैं। इस डिजिटल इकोसिस्टम से किसी भी बैंक के कस्टमर को आसानी से ओवरड्राफ्ट मिल सकती है और इसे या तो कस्टमर्स इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू ले सकते हैं या फिर आईसीआईसीआई बैंक के इंस्टाबिज ऐप के थ्रू इस फैसिलिटी को ले सकते हैं। इस इकोसिस्टम का एक और भी बेनिफिट है, आईसीआईसीआई बैंक के जो पुराने कस्टमर्स हैं उन्हें तुरंत करंट अकाउंट्स पर ओवरड्राफ्ट मिल सकती है। आईसीआईसीआई बैंक, इसकी फुल फॉर्म है Industrial Credit and Investment Corporation of India. इसे 1994 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एमडी एंड सीईओ है संदीप बख्शी। हमारा अगला क्वेश्चन है, When is International Dance Day observe every year? अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं twenty fifth April, twenty seventh April, twenty ninth April या 30 अप्रैल। इसका आंसर है ऑप्शन सी 29 अप्रैल। हर साल 29 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया जाता है और इस डे की एम है to promote the multiple benefits of dancing, to recognise dance as a stress reliever, expressing oneself, a way of celebrating happiness and an activity that brings people together. इस डे को सबसे पहले 1982 में सेलिब्रेट किया गया था, जिसे डांस कमेटी ऑफ आईटीआई ने ऑर्गेनाइज किया था। और इस दिन को जीन जॉर्ज नोवेरे के जन्मदिन के अवसर पर सेलिब्रेट किया जाता है, जो बैले डांस फॉर्म की क्रिएटर थे। हमारा अगला क्वेश्चन है, ex RBL bank retail chief Anshu Swami has been appointed as MD and CEO of which small finance bank? आपके ऑप्शंस है Ujjivan small finance bank, Equitas small finance bank, Utkarsh small finance bank या Shivalik small finance bank. The correct answer is option D Shivalik small finance bank. Anshu Swami इन्होंने सुवीर कुमार गुप्ता को रिप्लेस किया है, जो शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के को फाउंडर हैं। शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक इसे 1998 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर नोएडा में है। हमारा अगला क्वेश्चन है, which Indian airline will be merged with Tata owned Air India?
टाटा के स्वामित्व वाली एयर इंडिया में किस भारतीय एयरलाइन का विलय कर दिया जाएगा? आपके ऑप्शंस हैं Air Asia, Air India Express, Vistara या स्पाइस जेट। इसका आंसर है option A Air Asia. Air Asia को एयर इंडिया में मर्ज कर दिया जाएगा। एयर एशिया इंडिया ये एक लो कॉस्ट इंडियन कैरियर है जिसे टाटा ग्रुप चलाती है और प्रेजेंटली टाटा सन्स का इस कंपनी में 83.67% स्टेक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, a national seminar on logistic management Logism Vayu 2022 was organized by the Indian Air Force. Who is the chief of the air staff? वायुसेना के प्रमुख कौन हैं? आपके ऑप्शंस हैं विवेक राम चौधरी, आर के एस भदौरिया, मनोज पांडे या आर हरिकुमार। इसका आंसर है option A Vivek Ram Chaudhari. Vivek Ram Chaudhari जो कि इंडियन एयरफोर्स के चीफ हैं, इन्होंने इस सेमिनार को इनॉग्रेट किया। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which airline became the first airline to use an indigenous navigation system Gagan? स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन कौन सी बन गई है? आपके ऑप्शंस हैं एयर इंडिया, गो फर्स्ट, इंडिगो या स्पाइस जेट। इसका आंसर है ऑप्शन सी इंडिगो। इस फ्लाइट को राजस्थान के किशनगढ़ में कंडक्ट किया गया था, जिसमें इस नेविगेशन सिस्टम का यूज किया गया था। गगन इसकी फुल फॉर्म है GPS aided geo augmented navigation. ये एक स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम है और इस नेविगेशन सिस्टम को एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और इसरो ने मिलकर डेवलप किया है। गगन एक Indian satellite based augmentation system है और इंडिगो इसे 2006 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है और इसके सीईओ है रोनो दत्ता। हमारा अगला क्वेश्चन है, which e commerce company has signed an MOU with the West Bengal government to train and support local artisans, weavers and handicraft makers? आपके ऑप्शंस हैं अमेजॉन, मीशो, फ्लिपकार्ट या मिंत्रा। इसका आंसर है ऑप्शन सी फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट ने वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के साथ टाई अप किया है, जिसके थ्रू ये वेस्ट बंगाल के लोकल आर्टिसंस, बुनकर और हैंडीक्राफ्ट मेकर्स को ट्रेन करेगी, उन्हें प्रशिक्षित करेगी। वेस्ट बंगाल इसके कैपिटल है कोलकाता, इसके चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी और इसके गवर्नर है जगदीप धनखड़। हमारा अगला क्वेश्चन है, where will Khelo India Youth Games 2021 be held in June? Khelo India Youth Games 2021 जून में कहाँ आयोजित होगा? आपके ऑप्शंस हैं दिल्ली, उड़ीसा, झारखंड या हरियाणा। इसका आंसर है ऑप्शन डी हरियाणा। हरियाणा के पंचकुला में इसे आयोजित किया जाएगा और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 को 4 जून से 13 जून तक आयोजित किया जाएगा। हरियाणा के पंचकुला के अलावा इसे शाहबाद, अंबाला, चंडीगढ़ और दिल्ली में भी खेला जाएगा। इसमें लगभग 8,500 प्लेयर्स पार्टिसिपेट करेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, Vikrant the indigenous aircraft carrier to be handed over to the Indian Navy by dash. इसे इंडियन नेवी को कब तक सौंप दिया जाएगा? आपके ऑप्शंस है अगस्त 2022, जुलाई 2023, दिसंबर 2022 या अगस्त 2023।
इसका आंसर है ऑप्शन ए अगस्त 2022। विक्रांत जो कि एक स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर है, इसे भारतीय नौसेना को अगस्त 2022 तक सौंप दिया जाएगा। इस एयरक्राफ्ट को कोचिन शिपयार्ड ने डेवलप किया है और मई 2022 में इसका फाइनल ट्रायल चलेगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which electronic company has inked a pact with GE Power Conversion to develop a system for the Navy? नौसेना के लिए एक प्रणाली विकसित करने के लिए किस इलेक्ट्रॉनिक कंपनी ने जीई पावर रूपांतरण के साथ समझौता किया है? आपके ऑप्शंस हैं BEL, Havells India Limited, Bajaj Electric Companies या वीगार्ड इंडस्ट्रीज लिमिटेड। इसका आंसर है ऑप्शन ए भेल। भेल इसकी फुल फॉर्म है भारत हेवी इलेक्ट्रिक्स लिमिटेड। इसे 1956 में फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके सीईओ हैं नलिन सिंघाल और इंडियन नेवी चीफ है आर हरि कुमार। हमारा अगला क्वेश्चन है, Who authored the book titled Not Just a Night Watchman My Innings in the BCCI? इस बुक के ऑथर कौन है? आपके ऑप्शन है संजय मांजरेकर, विनोद राय, सौरव गांगुली या Anurag Thakur. The correct answer is option B Vinod Rai. Vinod Rai ये एक former controller and audit general of India हैं जिन्होंने इस बुक को लिखा है और ये एक पद्म भूषण अवार्डी भी हैं जिनको 2016 में पद्म भूषण दिया गया था और इन्हें ये अवार्ड सिविल सर्विस के लिए दिया गया था और इन्हें 2016 में बैंक बोर्ड ब्यूरो का फर्स्ट चेयरमैन बनाया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which former chief minister of Maharashtra has released a Marathi book on Amit Shah titled Amit Shah आणि भाजपाची वचल? महाराष्ट्र के किस पूर्व मुख्यमंत्री ने अमित शाह पर एक मराठी पुस्तक अमित शाह आणि भाजपाची वचल का विमोचन किया है? आपके ऑप्शंस हैं मनोहर जोशी, नारायण राणे, देवेंद्र फडणवीस या Ashok Chavan. The correct answer is option C Devendra Fadnavis. Devendra Fadnavis ने इस बुक को रिलीज किया है और ये बुक अमित शाह पर लिखी गई है और ये book Amit Shah and the March of BJP के मराठी वर्जन बुक है और इस बुक को ब्लूम्सबरी इंडिया ने पब्लिश किया है। इस बुक को ओरिजिनली अनिर्बन गांगुली और शिवानंद द्विवेदी ने लिखा है और इस बुक को मराठी में ट्रांसलेट ज्योत्सना कोल्हाटकर ने किया है। सो गाइज ये थे आज की टॉप 20 क्वेश्चंस। पिछले वीडियो में मैंने क्वेश्चन पूछा था, Recently, Karnataka Chief Minister has announced the under construction Shivamogga Airport will be named after former Chief Minister Dash. इसका आंसर था ऑप्शन ए बी एस येदियुरप्पा। अगले क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। So the question is, who become the first United Kingdom PM to visit Sabarmati Ashram? Sabarmati Ashram का दौरा करने वाले पहले यूनाइटेड किंगडम के पीएम कौन बने? आपके ऑप्शन है Boris Johnson, Theresa May, David Cameron या टोनी ब्लेयर। सो गाइज इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। इस वीडियो की PDF आप डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching guys, bye bye.